जूही चावला से साधी करना चाते थे सल्मान खान साधी का प्रपोजल भी ले गए थे जूही के पिता ने कर दिया था मना एक समय था जो सल्मान खान जूही चावला से साधी करना चाते थे सल्मान ने इसके लिए जूही के पिता से उनका हाथ भी मांग लिया था हाला कि जुही के पिता ने सल्मान का proposal माननी से इंकार कर दिया था सल्मान खान का एक पुराना इंटर्वी वाइरिल हो रहा है जिसमें उन्होंने जुही से शादी करने की इच्छा जताई थी हाला कि 1995 में जुही ने बिजनिस मैं जै मैता से शादी कर ली सलمान और जोही ने 7 1997 में आई फिल्म दीवाना मस्ताना में काम किया था जोही के पिता ने सलमान को कर दिया था मना एक सोसल मीडिया यूजर ने सलमान के पुराने इंटर्व्य की छोटी क्लिप को केपसन के साथ सेर किया सल्मान उस वीडियो में कहते हैं कि जूई बहुत प्यारी है, मैं उनके पिता से शादी के लिए पूचा था इंटरवीई ले रहा है, होस्त ने सल्मान से पूचा कि जूई के पिता ने उनसे क्या कहा जवाब में सल्मान बूले, नहीं होस्ट ने इसकी वज़े पूछी तो सलमान ने कहा मुझे लगता है कि बिल फिट नहीं बैठा सलमान खान से जुड़ा ये वीडियो के लिए 1990 के समय का है इस इंटर्वी के हुए सालों हो गए है लेकिन सलमान को आज भी लाइफ पार्टनर की तलास है वही जुवी की शादी 1995 में ही हो गई थी उनके लाव स्टोरी भी बहुत दिल्चस्प है उनके पती जै मैता पहले से ये शादी सुदा थी जुवी जब जै से पहली बार मिली थी तो उनकी पहली पत्नी सुजाता बिल्ला की मौत एक प्लेन क्रैस में हो गई थी इस हादसे के बाद जुवी और जै के बीच नजदी क्यां बड़ी और फिर दोनों ने शादी कर ली थी जुवी और जै के बीच में साथ साल का एस जी फ्रेंस है उनके दो बच्चे बेटी जानवी और बेटा अरजुन है जुई के पती जय मेता मर्टिनेर्सनल कंपनी मेता गुरूप के ओनर है उनके सीमेंट की दो कंपनिया भी है सारुख खान के साथ वियाईपियल टीम कुलकाता नाइट राइडर्स के को ओनर भी है सल्मान खान अपनी लाइफ में कई एक्ट्रिसेस को डेड़ कर चुके हैं लेकिन उनमें से किसी की भी साथ उनका रिष्टा जादा दिन नहीं चल पाया सबसे जाद चर्चे उनकी और ऐसर राइ के रिष्टे की हुई थी 97 में हम दिल दे चुके सनम के सेट पर सल्मान और एरशोरिया करीब है हाला कि बाद मुनका प्रेक अप हो गया इसके अलावा सल्मान का रिलेशन संगीता बिजलानी सूमी अली और कैट्रिना कैफ से भी रहा रिपोर्ट्स की माने तो सल्मान पिछले कई समय से रोमानिया की मौडल यूलिया वंतूर के साथ रिलेशनशिप में है यूलिया वंतूर का जनम 24 जुलाई 1980 को रोमानिया में हुआ था वे मौडल एक्टर होने के साथ ही सिंगर भी है उसके बाद से इस सल्मान और यूलिया की वीश नजदीकिया बढ़ गई बाद में यूलिया भारत आ गई यहां वोक्सर सल्मान की फैमली के साथ टाइम स्पेंड करती है अभी हाल ही में वो सल्मान के 57 जनम दिन पर सल्मान की बहन अर्पिता के घर नज़र आई थी हाला कि सल्मान और यूलिया ने कभी अपनी रिलेशनशिप की आफिशियली पुस्टी नहीं की है